आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ turai ki sabzi की recipe, जो आज आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाली है। इस तरीके से अगर बना करके तैयार करेंगे ना तो सभी को बहुत ही पसंद आएगी। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस recipe को शुरू करते हैं।
turai ki sabzi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 500grm तुरई लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, ये चाकू की हेल्प से इसके छिलके हटा देंगे। इस तरीके से हम इसके छिलके हटा लेंगे। हमें मोटा छिलका इसका नहीं हटाना है। और ये देखिए, हमने सारे तुरई के छिलके हटा करके तैयार कर लिया है। अब हम इसके आगे पीछे का जो हिस्सा है ना, इसे हम काट करके इस तरीके से हटा लेंगे। उसके बाद हम इसे धो करके ले लेते हैं। और ये लीजिए, हमने इसे अच्छे से धो करके ले लिया है। अब हम तुरई को काट लेंगे। बीच से हम इसे कट करते हुए तुरई को काट लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इसे काट लेंगे। छोटा या बड़ा आप अपने हिसाब से काट ले। मैं यहाँ पे बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के तैयार कर रही हूँ। आप चाहे तो लंबे में भी काट करके तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए, हमने तुरई को इस तरीके से काट करके तैयार कर लिया है। अब हम सारे तुरई को इसी तरीके से काट करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने सारे तुरई को काट के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे हमने तीन बड़े चम्मच मसूर की दाल ली है। इसे मैंने एक से डेढ़ घंटे पहले भिगो करके ले लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे कोई कढ़ाई या पैन रखें, उसमें हमने फाइव से सिक्स टेबल स्पून तेल गर्म होने के लिए दे दिया है। उसके बाद हम इसमें वन टेबल स्पून जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हींग। उसके बाद साथ में हम यहाँ पे एक मीडियम साइज का प्याज इसमें ऐड कर देंगे, जिसे हमने बारीक बारीक काट करके ले लिया है। साथ में हम यहाँ पे दो हरी मिर्च और आठ से दस लहसुन की कलियाँ यहाँ पे हम इसमें ऐड करेंगे। दोनों चीज़ों को हमने बारीक बारीक काट करके ले लिया है। इसे भी हम प्याज के साथ अच्छी तरीके से भून लेंगे। अब यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज में टमाटर लिया है, इसे भी हमने बारीक बारीक काट करके ले लिया है। साथ में इसे भी हम प्याज के साथ भून लेंगे। कुछ कड़ी पत्ते इसमें ऐड करेंगे। कड़ी पत्ते आप इसमें ज़रूर ऐड करें, इससे क्या होगा ना कि इस सब्जी में टेस्ट बहुत ही अच्छी आएगी। अब हम पाउडर मसाले ऐड करेंगे। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी powder, one tablespoon Kashmiri Lal mirch, half tablespoon red chilli powder, taste के अकॉर्डिंग नमक। सारी चीज़ों को हम प्याज में अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए भून लेंगे। अब भिगोए हुए दाल को हम इसमें ऐड कर देते हैं।
ये देखिए, उसके बाद हम इसे सारे मसालों के साथ एक से दो मिनट हम चलाते हुए भून लेंगे। अब हम इसे चार से पाँच मिनट कवर कर देते हैं ताकि दाल थोड़ी पक जाए। और ये लीजिए, चार से पाँच मिनट के बाद हमने ढक्कन हटाया। अब हम इसे एक से दो मिनट और चला लेंगे। अब हम इसमें तोरई ऐड करेंगे। सारे तोरई को हम इस दाल में ऐड कर देते हैं। उसके बाद हम इसे चलाते हुए सारी चीज़ों के साथ अच्छे से कर देंगे मिक्स। और ये लीजिए, हमने इसे मिक्स कर दिया है। अब हम इसे फिर से कवर करते हुए तीन से चार मिनट फिर से हम ढक देते हैं ताकि तोरई भी अच्छे से घुल जाए। और ये लीजिए, तोरई ऑलमोस्ट घुल ही चुकी है। थोड़ा एक एक से दो बार इसे हम फिर से चलाएंगे। उसके बाद हम इसे तीन से चार मिनट फिर से कवर करेंगे ताकि तुरई और दाल अच्छी तरीके से पक जाए। तुरई में हम पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि तुरई से ऑलरेडी पानी निकलती है। इससे ही दाल भी अच्छे से घुल जाएगी। और ये देखिए, एक से दो मिनट कवर करने के बाद हमने इसका ढक्कन हटाया और ये देखिए तुरई बन के बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, अब हम इसमें Half tbsp Garam masala ऐड करेंगे। उसके बाद हम Garam masala डालने के बाद इसे हम एक से दो मिनट फिर से हम चलाते हुए भून लेंगे। अब हम लास्ट में इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। इसे भी हम सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए इसे भी हम चला लेंगे। सब्जी हमारी डन है। चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। और ये लीजिए, turai ki sabzi बन के बिल्कुल तैयार है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करें। इसे आप रोटी की और चावल किसी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन स्पेशली ये रोटी के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरीके से आप ज़रूर एक बार बना करके ट्राई करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई recipe के साथ। Thank you.